नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज हम ये 3D rose square बनाना सीखेंगे। ऐसे और स्क्वायर बनाकर और उनको जोड़कर आप किसी भी प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकती हैं। जैसे आप इनको जोड़कर आसन, सोफ़ा कवर या cushion cover या bed cover, TV cover, जो भी आप चाहें वो बना सकती हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। ये धागा लिया हमने और इसको इस तरह से पकड़ेंगे और उंगलियों पे इस तरह से घुमाएंगे और पीछे की तरफ ले जाएंगे। अब हम ये crosia लेंगे, आगे वाले धागे के नीचे से निकालेंगे और पीछे वाले धागे को हम आगे कर लेंगे। इस तरह से हमें ये मैजिक सर्कल बनाना है। अब इसको हम लॉक कर देंगे, तो इस पे धागा घुमाएंगे और इसमें से निकाल देंगे, तो ये हमारी लॉक हो गई। अब हम इसके ऊपर 2 की चेन बनाएंगे, 1 2, 2 की चेन बनाई, धागा घुमाएंगे और इस मैजिक सर्कल के अंदर ही हम crosia डालेंगे। इस तरह से धागा लपेटेंगे, वापस लेंगे, 2 में से निकालेंगे और फिर 2 में से निकालेंगे। ये हमारा डबल crosia बन जाएगा। फिर हम धागा घुमाएंगे, मैजिक सर्कल में crosia डालेंगे, धागा लपेटेंगे, वापस लेंगे, 2 में से निकालेंगे और फिर 2 में से निकालेंगे। ये हमारे डबल crosia बन गए। इसी तरह से हमें 15 डबल crosia बनाने हैं। तो 2 हमारे बन गए, 13 डबल crosia और बना के तैयार करते हैं। ये हमारे 15 डबल crosia बन के तैयार हो गए, यानी 15। और एक हमने यहाँ 3 की चेन बनाई थी तो उसको भी हम काउंट करेंगे, तो ये टोटल हमारे 16 यानी 16 डबल crosia बन के तैयार हो जाएंगे। अब हम इसको लॉक करेंगे। अब लॉक करने से पहले ये जो एक्स्ट्रा धागा है इसे हम इस तरह से खींच देंगे पूरी तरह से। और ये जो 3 की चेन बनाई थी, 1 2 3, तीसरी चेन में हम इसको स्लिप स्टिच के साथ लॉक करेंगे इस तरह से। ये हमारा इस तरह से बनके तैयार हो जाएगा। ऊपर हम 4 की चेन बनाएंगे, 1 2 3 4, 4 की चेन बनाई, एक चेन छोड़ेंगे, अगली चेन में हम सिंगल crosia करेंगे। इस तरह से 2 में से निकाल देंगे। अब हम ऊपर 2 की चेन बनाएंगे, 1 2, फिर एक चेन छोड़ेंगे, अगली चेन में हम सिंगल crosia करेंगे।
इस तरह से। ये हमारी 4 की चेन है और ये हमारी 2 की चेन है। अब हम 4 की चेन बनाएंगे। 1 2 3 4, 4 की चेन बनाई, एक चेन छोड़ी, अगली चेन में हम सिंगल क्रोशिया करेंगे। अब हम 2 की चेन बनाएंगे। 1 2, 2 की चेन बनाई, एक चेन छोड़ेंगे, अगली चेन में हम सिंगल क्रोशिया करेंगे। ये हमें 4 चेन और एक चेन स्किप करके फिर सिंगल क्रोशिया करेंगे, फिर 2 की चेन, फिर एक चेन स्किप करेंगे, फिर अगली चेन में सिंगल क्रोशिया करेंगे। इसी तरह से हमें 4 चेन और 2 चेन और एक चेन बीच में स्किप करनी है और राउंड कंप्लीट करना है। ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम इसको लॉक करेंगे। अब ये 2 की चेन के बाद हम एक चेन छोड़ देंगे, अगली चेन में सिंगल क्रोशिया करेंगे। इस तरह से एक की चेन बनाएंगे। अब ये जो हमारी 4 की जाली है इसमें हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो धागा घुमाएंगे और इसमें क्रोशिया डालेंगे, वापस लेंगे, 2 में से निकाल देंगे और 2 में से निकाल देंगे। ये हमारा डबल क्रोशिया बन जाएंगे। ये हमने एक बना दिया है, 6 और बनाने हैं। इसी में हमें टोटल 7 डबल क्रोशिया बनाने हैं इसी जाली में। तो 1 2 3 4 5 6, ये हमने एक ही जाली में 7 डबल क्रोशिया बनाए। 1 2 3 4 5 6 7। अब 7 डबल क्रोशिया बनाने के बाद ये जो 2 की चेन है हमारी आगे, इसमें हम स्लिप स्टिच करेंगे। तो स्लिप स्टिच करने के लिए इसमें हम क्रोशिया डालेंगे, धागा घुमाएंगे, वापस लेंगे और इसमें से निकाल देंगे। ये हमारी स्लिप स्टिच हो जाएगी। अब हम अगली जो 4 की चेन बनी हुई है इसमें हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो डबल क्रोशिया के लिए धागा घुमाएंगे और इस जाली में क्रोशिया डालेंगे, वापस लेंगे, 2 में से निकालेंगे और फिर 2 में से निकालेंगे। इसी तरह से हमें 7 डबल क्रोशिया बनाने हैं इसमें, इस तरह से। तो 1 2।
ये हमने 7 डबल crosia बना दिए इसी जाली में, 1 2 3 4 5 6 7। अब हम अगली जो 2 की चेन बनी हुई है इसमें हम स्लिप स्टिच करेंगे इस तरह से। ये हमें जो 4 वाली चेन है उसमें हमें 7 डबल crosia बनाना है और जो 2 वाली चेन है इसमें हमें स्लिप स्टिच करनी है। फिर अगली चेन में हमें 7 डबल crosia बनाने हैं 4 वाली चेन में, और इसी तरह से हमें अपना राउंड कंप्लीट कर लेंगे। ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। अब ये जो लास्ट में 2 की चेन बची है इसमें हम स्लिप स्टिच करेंगे इस तरह से। अब हम इसे इधर से पलट लेंगे और ये जो हमारी यहाँ सिंगल crosia हो रखा है इसमें हम इसको यहाँ छोड़ेंगे और यहाँ इसमें crosia डालेंगे इस तरह से, और इसको crosia पे लेंगे और निकाल लेंगे। अब हम इसके ऊपर 5 की चेन बनाएंगे, 1 2 3 4 5, 5 की चेन बनाई। और ये जो आगे यहाँ बना हुआ है जहाँ से ये डबल crosia बने हुए हैं, इसकी स्टार्टिंग में हम इस तरह से crosia डालेंगे, धागा घुमाएंगे वापस लेके। अब ये 2 हो गए हमारे सिंगल crosia के ऊपर, ये crosia के ऊपर, तो सिंगल crosia के साथ हम इसको लॉक कर देंगे। अब हम 3 की चेन बनाएंगे, 1 2 3, और आगे जो बना हुआ है इसमें हम crosia डालेंगे और इसको भी हम सिंगल crosia के साथ लॉक कर देंगे। फिर हम 5 की चेन बनाएंगे, 1 2 3 4 5, 5 की चेन बनाई और आगे इसमें हम सिंगल crosia के साथ लॉक कर देंगे। इसी तरह से हमें एक 5 की चेन बनानी है, सिंगल crosia के साथ लॉक करना है, फिर 3 की चेन बनानी है, फिर सिंगल crosia के साथ लॉक करना है। 5 3 5 3 बनाते हुए हम अपना राउंड कंप्लीट करेंगे। ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम इसको लॉक करेंगे। तो लॉक करने से पहले मैं आपको दिखाती हूँ कि ये जो हमने बनाई है 5 3 की जाली, इस तरह से ये बनके हमारी तैयार हुई है। ये जो आगे डिजाइन बनके तैयार हुआ है ये हमारे फ्लावर की पहली लेयर बनके तैयार हो गई है। अब हम आगे बनाते हैं। अब ये 3 की चेन लास्ट में बनाई है हमने, और ये जो स्टार्टिंग में हमने 5 की चेन बनाई थी यहाँ से, और जो स्लिप स्टिच किया था यहाँ, इसमें हम इसको इस तरह से लॉक करेंगे। अब ये स्लिप स्टिच के बाद हम 1 की चेन बनाएंगे और इसे लॉक कर देंगे। अब ये धागा हम यहाँ से कट कर देंगे।
अब मैंने इसका धागा कट कर दिया है। अब मैं दूसरे कलर का धागा ले रही हूँ। ये मेरा डार्क पिंक था, ये थोड़ा लाइट पिंक है। आप अपने हिसाब से कोई भी कलर ले सकती हैं। तो इसकी पहले मैं नॉट बनाऊंगी इस तरह से। ये मेरी नॉट बन गई है। अब ये हमने नॉट बना ली है और यहाँ जो पीछे की साइड को 5 3 5 3 करके चेन बनाई है हमने, इसमें हम जो हमने 5 की चेन बनाई है उसमें हम crosia डालेंगे और इस नॉट को ले लेंगे इस पर crosia के ऊपर और इसमें से निकाल देंगे, इस तरह से निकालेंगे। अब इसके ऊपर हम 4 की चेन बनाएंगे। तो 1 2 3 4। अभी हमने 4 की चेन बनाई है। इसके बाद हम इसी चेन में ट्रेवल crosia बनाएंगे। तो ये एक तो हम चेन काउंट करेंगे और 6 और ट्रेवल crosia बनाएंगे। तो ये हमारे टोटल इसमें 7 ट्रेवल crosia बनाएंगे हम। तो इस तरह से 2 बार धागा घुमाएंगे और इसी जाली में हम crosia डालेंगे, 2 में से निकालेंगे, 2 में से निकालेंगे और फिर 2 में से निकालेंगे। तो इस तरह से हमारा ट्रेवल crosia बन जाएगा। एक बन गया है, दूसरा बनाएंगे, 2 बार धागा घुमाया, इसी में बनाएंगे हम, 2 में से निकालेंगे, 2 में से और फिर 2 में से। ये हमारे 1 2 बन गए और एक ही हम चेन काउंट करेंगे तो ये हमारे 3 हो गए। अब हम चौथा भी इसी में बनाएंगे, 5 हो गए ये हमारे, 6 7। ये हमने इसी जाली में 7 ट्रेवल crosia बना दिए। अब हम आगे जो हमने ये 3 की चेन बना रखी है, इस जहाँ ये इसमें हम स्लिप स्टिच करेंगे इस तरह से। अब हम आगे वाली जाली है जो, इसमें हम 5 की जो चेन बना रखी है हमने, इसमें हम ट्रेवल crosia बनाएंगे, 2 में से, 2 में से और फिर 2 में से। इसी तरह से हमें 5 वाली चेन में 7 ट्रेवल crosia बनाने हैं और 3 वाली चेन में स्लिप स्टिच के साथ लॉक करना है। इसी तरह से अपना राउंड कंप्लीट करेंगे हम। ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम इसको लॉक करेंगे। ये हमने यहाँ स्लिप स्टिच कर दिया है 3 की चेन में। अब हम ये जो 4 की स्टार्टिंग में चेन बनाई थी, इसमें हम एक स्लिप स्टिच करेंगे इस तरह से। अब हम इसको इस तरह से पलटेंगे और यहाँ 5 की चेन बनाएंगे। 1 2 3 4 5। ये जो हमने 5 की चेन बनाई है और जहाँ से ये हमने ट्रेवल क्रोशिया स्टार्ट किए हैं, यहाँ हम नीचे वाले राउंड में जो सिंगल क्रोशिया के साथ लॉक किया था, इसमें हम इसको लॉक करेंगे 5 की चेन को इस तरह से। अब इसके ऊपर 5 की चेन बनाएंगे। 1 2 3 4 5। अब आगे हम लॉक करेंगे इसको जहां हमने ये ट्रेवल क्रोशिया बनाए, इस तरह से सिंगल क्रोशिया के साथ लॉक करेंगे। फिर 5 की चेन बनाएंगे। 1 2 3 4 5 और आगे वाले उसमें लॉक करेंगे हम सिंगल क्रोशिया में। जहाँ से ट्रेवल क्रोशिया स्टार्ट किए हैं हर उसमें हमें ये लॉक करना है। इसी तरह से 5 की चेन बनाई और यहाँ सिंगल क्रोशिया के साथ लॉक कर दिया, फिर 5 की चेन बनाई, फिर आगे वाले सिंगल क्रोशिया के ऊपर लॉक कर दिया। इसी तरह से हम 5 की चेन और सिंगल क्रोशिया के साथ लॉक करते हुए अपना राउंड कंप्लीट करेंगे। ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। इसमें हमारे 8 जाली बनके तैयार हुए हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8। और ये स्टार्टिंग वाली जाली में हमने स्लिप स्टिच के साथ लॉक कर दिया है। अभी हमने इस जाली में स्लिप स्टिच के साथ लॉक कर दिया है। अब हम इसे पलटेंगे और जिधर से हमारा फूल का डिजाइन बन रहा है इधर आ गए हम। अब ये जो फर्स्ट जाली है हमारी, इसमें हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे स्टार्टिंग में, इस तरह से तीनों में से निकाल देंगे। अब हम इसमें डबल क्रोशिया बनाएंगे 5, 2 में से, फिर 2 में से 1, दूसरा भी इसी में बनाएंगे 2, तीसरा भी इसी में, चौथा भी इसी में, पांचवा भी इसी में बनाएंगे। इस तरह से ये स्टार्टिंग में हाफ डबल क्रोशिया और 1 2 3 4 5 हमने डबल क्रोशिया बना दिए हैं। अब हम लास्ट में इसी जाली में हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से, तीनों में से एक साथ निकाल देंगे। अब अगली जाली में हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे स्टार्टिंग में, इस तरह से। अब इसी जाली में हम ऐसे 5 डबल क्रोशिया बनाएंगे और लास्ट में हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसी तरह से हमें स्टार्टिंग में हाफ डबल क्रोशिया बनाना है और फिर 5 डबल क्रोशिया बनाने हैं। फिर लास्ट में भी हमें हाफ डबल क्रोशिया बनाना है इसी जाली में। फिर अगली जाली में हम हाफ डबल क्रोशिया, 5 डबल क्रोशिया और फिर लास्ट में हाफ डबल क्रोशिया, इसी तरह से बनाते हुए अपना राउंड कंप्लीट करेंगे। ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम इसको लॉक करेंगे। तो लॉक करने के लिए ये जो हाफ डबल क्रोशिया बना हुआ था स्टार्टिंग में, इसी के ऊपर हम स्लिप स्टिच के साथ लॉक कर देंगे इस तरह से। अब एक की चेन बना के इसको लॉक करके और इस धागे को हम यहीं कट कर देंगे। ये धागा हमने कट कर दिया। ये धागा कट करने के बाद अब हम दूसरे कलर का धागा लेंगे, तो इसकी हम नॉट बना लेते हैं इस तरह से। ये हमने नॉट बना ली इसके। अब हम ये लेंगे, इस जाली में जो हमने 5 डबल क्रोशिया बनाए इसके हम 2 डबल क्रोशिया इधर छोड़ देंगे और 2 इधर छोड़ देंगे। बीच वाले डबल क्रोशिया के ऊपर हम ये क्रोशिया डालेंगे और नॉट को ऊपर डालेंगे इसके क्रोशिया के इस तरह से, और इसको इसमें से निकाल लेंगे। अब हम इसके ऊपर 2 की चेन बनाएंगे, 1 2, 2 की चेन बनाई, धागा घुमाया और इसी में हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। तीनों में से एक साथ निकाल देंगे। दूसरा भी हाफ डबल क्रोशिया इसी में बनाएंगे इस तरह से। एक हमारी चेन और 2 हाफ डबल क्रोशिया, तो ये हम 3 काउंट करेंगे। अब हम इसके ऊपर 3 की चेन बनाएंगे, 1 2 3, 3 की चेन बनाई, धागा घुमाया और इसी जाली में हम 3 हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे, 1, दूसरा भी इसी में, 2, तीसरा भी इसी में। ये हमारे इस तरह से 3 हाफ डबल क्रोशिया इधर और 3 इधर और बीच में 3 की चेन। अब हम आगे जाने के लिए 4 की चेन बनाएंगे, 1 2 3 4, 4 की चेन बनाई और यहाँ से 2 डबल क्रोशिया छोड़ देंगे और 2 इधर, तीसरे के ऊपर हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। ये 2 हो गए, 2 में से हम एक साथ निकाल देंगे इस तरह से।
अब हम फिर इधर जाने के लिए 4 की चेन बनाएंगे। 1 2 3 4, 4 की चेन बनाई, धागा घुमाया और यहाँ बीच में हम 2 इधर छोड़ दिए, 2 इधर छोड़ दिए डबल crosia, और तीसरे के ऊपर हम हाफ डबल crosia बनाएंगे। ये 3 हो गए हमारे crosia के ऊपर, तीनों में से हम एक साथ निकाल देंगे। तो हमें 3 हाफ डबल crosia बनाने हैं। ये 2 हो गए, 3 हो गए। अब 3 की चेन बनाएंगे, 1 2 3, और फिर 3 हाफ डबल crosia इसी में बनाएंगे। 1 2 3, और इधर जाने के लिए 4 की चेन, 1 2 3 4, और यहाँ बीच में सिंगल crosia करेंगे। फिर 4 की चेन, 1 2 3 4। इसी तरह से हमें 3 हाफ डबल crosia, 3 की चेन, फिर इसी जाली में 3 हाफ डबल crosia बनाएंगे तो ये हमारे 6 हाफ डबल crosia हो जाएंगे और बीच में 3 की चेन होगी एक ही जाली में। फिर आगे जाने के लिए हम 4 की चेन बनाएंगे, फिर बीच में हम सिंगल crosia बनाएंगे, फिर इधर जाने के लिए 4 की चेन बनाएंगे और फिर यहाँ 3 हाफ डबल crosia बनाएंगे, 3 की चेन बनाएंगे और 3 हाफ डबल crosia बनाएंगे। इसी तरह से हम बनाते हुए अपना राउंड कंप्लीट करेंगे। ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम इसको, ये जो हमने स्टार्टिंग में चेन बनाई थी इसमें हमने ये स्लिप स्टिच के साथ लॉक कर दिए। अब इस धागे को हम यहीं कट कर देंगे इस तरह से। अब हम दूसरे कलर का धागा लेंगे। अब इसकी हम नॉट बना लेते हैं। इस तरह से नॉट बन गई हमारी। अब ये जो कॉर्नर बना हुआ है हमारा हाफ डबल crosia के बीच में जो चेन बनी हुई है, हमने 3 की चेन बनाई थी, इसी में हम crosia डालेंगे और इस नॉट को इसके ऊपर लेंगे और इसमें से निकाल देंगे। यहाँ इसको हम लॉक कर देंगे इस तरह से। अब हम 2 की चेन बनाएंगे, 1 2, 2 की चेन बनाई और इसी जाली में हम डबल crosia बनाएंगे। तो ये धागा लपेटा और इसमें crosia डाला 2 में से और फिर 2 में से एक डबल crosia और बनाएंगे इसी के अंदर।
ये हमारे एक चेन और 2 डबल क्रोशिया, तो ये हम 3 काउंट करेंगे। अब धागा घुमाएंगे और अगली जो 4 की चेन बनाई हुई है हमने इधर, इसमें हम 4 डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दूसरा भी इसी में, 2, 3, 4, इस तरह से। अब हम 4 डबल क्रोशिया अगली जो 4 की चेन बनाई है सिंगल क्रोशिया के बाद में इसमें बनाएंगे। 1, 2, 3, 4, इस तरह से। अब ये जो कॉर्नर है इसमें हम 3 डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, बीच में 3 की चेन बनाएंगे, 1, 2, 3, और फिर 3 डबल क्रोशिया हम इसी में बनाएंगे। 1, 2, 3। इस तरह से हमें कॉर्नर में 6 डबल क्रोशिया, बीच में 3 की चेन और इन जालियों में 4 4 डबल क्रोशिया, इसी तरह से बनाते हुए अपना राउंड कंप्लीट करना है। ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम इसको लॉक करेंगे। ये जो स्टार्टिंग की चेन बनाई थी हमने 3 की, इसी के हम तीसरी चेन में स्लिप स्टिच के साथ लॉक कर देंगे इस तरह से। अब इसके ऊपर हम 3 की चेन बनाएंगे, 1, 2, 3। ये हमने 3 की चेन बनाई है। अब इधर जाने के लिए हम 1 की चेन और बनाएंगे, तो ये टोटल हमारी 4 की चेन हो गई। अब हम धागा घुमाएंगे, एक चेन छोड़ेंगे, अगली चेन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। अब इसके ऊपर 1 की चेन बनाएंगे, धागा घुमाएंगे, पहली चेन को छोड़ देंगे, दूसरी चेन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। 1 की चेन बनाएंगे, इस चेन को छोड़ेंगे, अगली चेन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे एक की चेन बनाएंगे, धागा घुमाएंगे, एक चेन छोड़ देंगे, अगली चेन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसी तरह से हम एक की चेन बना के और एक चेन छोड़ते हुए अगली चेन में हम डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे। एक की चेन, एक चेन छोड़ देंगे, अगली चेन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। हमने यहाँ डबल क्रोशिया बनाया है। हर डबल क्रोशिया के बीच में नीचे एक चेन छोड़ दी है और ऊपर एक चेन बना ली है। इसी तरह से हम यहाँ तक आ गए बनाते हुए। अब हम इसको छोड़ देंगे चेन को और जाली में बनाएंगे डबल क्रोशिया। अब हम धागा घुमाएंगे और इस जाली में डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दूसरा भी इसी में, दो, तीसरा भी इसी में, इस तरह से। अब हम 3 की चेन बनाएंगे। 1 2 3, 3 की चेन बनाई और इसी जाली में फिर 3 डबल क्रोशिया बनाएंगे। 1 2 3। अब हम ये जो पहला डबल क्रोशिया बना हुआ है इसके ऊपर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। अब हम इसके ऊपर एक की चेन बनाएंगे, धागा घुमाएंगे और एक चेन छोड़ देंगे, अगली चेन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब इसके ऊपर एक चेन बनाएंगे और फिर एक चेन छोड़ देंगे, अगली चेन के ऊपर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। आप इसी तरह से सेम पैटर्न को फॉलो करते हुए आप यहाँ तक आ जाएं। ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। अब मैं आपको लास्ट में बताऊंगी कि ये कैसे बनाएंगे। इस जाली में हमने 3 डबल क्रोशिया बना लिए हैं, जैसे ये कॉर्नर है, और 3 की चेन बना ली है। अब हम इसी जाली में 2 डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दूसरा भी इसी में, 2। अब ये जो चेन बनी हुई है इसको भी हम डबल क्रोशिया में काउंट करेंगे। तो हम एक और बना देते हैं इधर, ये हमारे 3 हो गए। अब 1 2 3, तीसरी चेन में हम इसको स्लिप स्टिच के साथ लॉक कर देंगे। तो ये हमारा इस तरह से बन के दिखेगा। अब हम इसको यही एक चेन बना के लॉक कर देंगे। अब हम इस धागे को कट कर देंगे इस तरह से और इसे पीछे क्रोशिया की मदद से सेट कर देंगे। ये granny square हमारा बनके तैयार हो गया है। उम्मीद करती हूँ आपकी समझ में आ गया होगा। ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.